दोस्तों जहिन मैं हूँ शम्स तपरेज और आप देख रहे हैं टाइम समील दुनिया में कई बड़े बड़े पावर्फुल देश हैं कुछ दूसरे देशों के कंधे पर रखकर बंदूख चलाते हैं जैसे अमरीका इस्राइल के कंधे पर रखकर बंदूख चलाता है इस्र से भौजन करते हैं एक ही मुखसे खाना खाते हैं और सब का पेट आपस में सटा हुआ है उपके सब आपस में भाई-भाई है इन लोगों ने अपना एक military base बना रखा है जिसका नाम है इसराईल और वहीं से इनकी सारी जरूरते पूरी होती रहती है लेकिन एक देश ऐसा भी है जो इनकी दाल गल्ले नहीं दे रहा है वो कह रहा है कि जैसे भी आओगे कैसे भी आओगे किसी तरह से भी आओगे यहां से पिट कर जाओगे और यमन का अनसर उल्ला यमनी आमदफोर्स या फिर हूती कहें यह इतने powerful और इतने खतराख हो चुके हैं कि अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी और योरोप के दूसरे देश जिनका तालुक इसराईल के साथ है अगर वो यमन के समन्दरी अलाके में लाल सागर में, अरब सागर में, हिंद मार सागर में कहीं से भी गुजरने के कोशिश करते हैं तो उनको मन्जल पर पहुँचने से पहले ही यमन की हूती उसे पानी में ही आग के शोले में तबदिल कर देते हैं जिसे कहा जाता है ना कहवत आग लगा दी पानी में तो यमन का हूती वो ताकत रखता है जिसके आगे पानी में आग लग जाती है जो चाह जाए तो समंदर में आग लग जाती है बड़े-बड़े देशों के ओल टेंकर बड़े-बड़े देशों के कारोबारी जहाज अब तो ये हालत हो गई है कि यमन के हूतियों ने इसराइल के भीतर हाइपरसोनिक मिजाईल दागना शुरू कर दिया है और जो ताजा उसने हमला किया है उस हमले से इसराइल का एयर बेस, मिलिटरी एयर बेस सेफ नहीं बचा है उस पर भी यमन के हूतियों ने मिजाइल दागा अब सोचिए कि 2000 किलोमेटर दूर से यमन के हूति तेल अवीब में हमला करते हैं नेतनियाहू के प्लेन पर हमला कर देते हैं इस तरह की घटनाओं को वह अंजाम दे रहे हैं लेकिन नेवातिम के एयर बेस पर हमला करके यमन के हूतियों ने अपने ताखत को फिर से आजमाया है दरसल ये देखने को कोशिश करते हैं कि इसराइल की एयर डिफेंस फोर्स कितना काम कर पा रही है अब सोचिये जो थाड एयर डिफेंस सिस्टम है उसको खड़ा ही से लिए किया गया दा कि दुश्मर अगर हाइपरसोनिक बैलेस्टिक मिजाईल से अटैक करे या हाइपरसोनिक हावा की गती से भी फास्ट तेज हमला करते हैं इनकी रफ्तार हवा से भी कई गुना जादा होती है और इसी हाइपर सोनिक मिसाइल को रोकने के लिए ही अमेरिका ने अपना सबसे काबिल मजबूत एयर डेफेंस सिस्टम दिया है जो सेटलाइट से चलता है पकायता उसका नाम है थाड फिर बीश में यह सुनने में आई कि सहाब वो जो आस्मान में वो सेटलाइट लगा था ना है हाला कि इस बात को मीडिया कहीं अक्षप्ट नहीं करती है लेकिए कानो कानी उड़ने वाली बात है इसी से अंदाजा लगाया जा सकता है धुआ वहीं से उठता है जहां आग लगी होती है और आग तो इस्राइल के भीतर पहले सही लगी हुई है सेटलाइट से चलने वाला खतरनाक सबसे खतरनाक में खतरनाक जो एर डिफेंस सिस्टम था थाड वो बिल्कुल नाकाम नज़र आ रहा है कहीं भी वो कारगर नज़र नहीं आ रहा है यानि की दुश्मनों ने इस्राइल के दुश्मनों ने अमरीका के दुश्मनों ने हूती इसमुल्ला और हमास ने अमेरिका के दिये गए हथियार का तोड निकाल लिया है पर सबसे शर्मनाग बात तो अमेरिका के लिए ये भी है कि एक तो उसका ठाट काम नहीं कर रहा और दूसरी तरफ उसके दिये गए ड्रोन कबार में तबदील होते जा रहा है और इतना सटीक निशाना मार मार के गिराते हैं कि एक दो नहीं बलकि पूरा दर्जन पूरा हो गया है यानि एक दर्जन अब तक MQ-9 रिपर ड्रोन को यमन के हूती मार मार कर नीचे गिरा चुके हैं अब तो गोधी मीडिया भी कहने लगी है कि यमन के हूतियों ने मार मार कर कबार बना दिया MQ-9 ड्रोन का यमन के हूतियों के जरीए अब तक ये 12 ड्रोन मार कर के गिराया गया है नूंबर 32 से जब से जंग चल रही है अज 13-14 महीने हो गए इस जंग को चलते हुए और यमन के हूतियों ने 12 अमेरिकन रिपर ड्रोन मार कर के गिराया है जिसके बाद ये कहने में कोई गुरेज नहीं है कि यमन MQ-9 ड्रोन का कबरगाह बन चुका है यानि अमरीका जब-जब MQ-9 ड्रोन को यमन के उपर भेजेगा तब तब वो कबार में तबदीर हो जाएगा ब्लास्ट हो जाएगा तबाह हो जाएगा बरबाद हो जाएगा और अमरीका को अरबों डॉलर का बनाया गया MQ-9 ड्रोन खोना पड़ेगा तो यह हालत होगए यह इसराइल की अमरीका की पस्चिमी देशों की जो बच नहीं पा रहे हैं बकाइदा यमनी आम्ड फोर्स के प्रवक्ता यानि हूतियों अनसार उल्ला के प्रवक्ता यह यह सारी ने बकाइदा अपने हमले के बारे में चान का रहे थे थे हो कहा है कि गाजा और लेबनान के समर्थन में उनका यह हमला किया गया है उन्होंने यह भी कहा है कि हाइपर सोनिक बैलेज्टिक मिजाइल अटैक जो किया गया है वो इसराइल के मिलिटरी बेस निमातिम एयर बेस पर हमला किया गया है और निमातिम एयर बेस पर इनका हमला बड़ा ही सटीक कहा जा रहा है कि यह हमला हमने बड़ा सटीक किया और निशाने पर हमला लगा है अब जैसा कि सबको मालूम है कि इस्राइल के भीतर मीडिया पर censorship लागू है सोशल मीडिया के जरीए थोड़ी बहुत खबर अगर बाहर आ जाती है तो दूसरे बाहर के विदिशी चैनलों के जरीए उसे खबर के तोर पर पेश कर लिया जाता है लेकिन सोशल मीडिया पर बेश दावा कर रहा है चाहे मिजाइल रोकने का दावा करने वाला इस्राइल हो चाहे मिजाइल अटैक करने वाला हूती हो हिजबुल्ला हो हमास हो इनके दावे को भी आधिकारिक तोर पर पुष्टी करना जरूरी होता है और इन ही देशों के जरीए जो मीडिया होती है उनके इस्थानी समचार पत्रों में, अख़बारों में, न्यूचर्लों में, पोर्टल से उन खबरों को कंफर्म करा जाता है कि हाँ, इनके धरी हमला किया गया है कि नहीं या दुश्मन के हमले को इसराईल रोकने में कामिआप हुआ है कि नहीं, वो कुछ बोलता है कि नहीं असलिए यमन के हूटियों के तरफ से तो दावा किया जा रहा है लेकिन इसराइल के भीटर कितना नुक्सान हुआ इस बारे में कुछ भी दावे के साथ नहीं कहा जा राहे ईसराइली मीडिया के ज़रीए लेकिन खेर याय सारी ने कहा है कि हम इसराइली दुश्मन पर नौसैनिक पाबंदी जारी रखेंगे फलस्तीन और लेवनान का समर्थन करते रहेंगे जब तक लेवनान और गज़ा पर हमले बंद नहीं होंगे तब तक हमारे हमले जारी रहेंगे लेकिन एक खबर ये भी बताई जा रही है भारत की गोदी मीडिया के जरीए कि ये वही MQ9 Ripper Drone है जो भारत खरीद रहा है कहा जा रहा है कि ये 35,000 करोड की लागत से MQ9 Drone को खरीदा जा रहा है पर गवर करने वाली बात यह है कि गोदी मीडिया के जानकारी इतना भी सटीक नहीं होती गोदी मीडिया को बारी चीजों के बारे में थोड़ा बहुत भी नहीं मालूम है और खबरों को कन्फर्म करके उनको चलाना गोदी मीडिया के बसकी बात नहीं है गोदी मीडिया का दावा है कि भारत जो है वो अरबों डॉलर खर्च करके 31 MQ9 ड्रोन को खरीद रहा है और ये ड्रोन बार बार यमन के हूती लाल सागर में मार कर गिरा दे रहे हैं यमन में गिरा दे रहे हैं ठोक पीट दे रहे हैं दरजन बर गिरा चुके हैं और 31 ड्रोन भारत खरीद रहा है पर सवाल ये है भारत जो MQ9 Drone खरीद रहा है क्या ये वही drone है जो अमरीका यमने भेज रहा है या जिसे यमन के हूती मार गिरा रहा है क्या यही वो MQ9 Drone है जिसे भारत खरीद रहा है तो इसका जवाव है नई बिलकुल नई हमारा देश जो MQ9 drone खरीद रहा है उसका नाम है MQ9B Predator drone यह MQ9 Predator drone है जो MQ9B के तोर पर जाना जाता है और यह उससे जादा थोड़ा हाइटेक है और यह महंगा भी है जिसे भारत खरीद रहा है लेकिन भारत की जो गोदी मीडिया इतनी बारीख चीजों के बारे में अपने ही देश के बारे में इतना गलसलत बोल रही है इनके दावे के बारे में और क्या कहा जाए इनके दावे पर क्या गवर करना और इनका क्या मजा कुडाना हालत यह हो गई है कि अमरीका इस जंग को पूरी तरह से हार चुका है किस से यमन के हूतियों से क्योंकि सितंबर दो हजार चोबीस मही या या भी दो महीने पहले ही अमेरिकान मीडिया ने भी विदेशी मीडिया ने भी पस्चिमी मीडिया ने भी एक खबर को बहुत जोरोशोर से छापा था जिसमें यह पूछा गया था कि भाई साब अमेरिका क्या लाल सागर का बैटल हार चुका है लाल सागर की जंग हार चुका है बकायदा 6 सितंबर 24 को ब्लूमबर्ग ने एक आर्टिकल छापा और इसमें पूरा दिखाया कैसे अमरिका नाकामियों का सामना कर रहा है बार बार यमन के हूतियों से पिटता जा रहा है और कितना पिटेगा कुछ तो हद होना चाहिए इसमें ये भी कहा गया है कि भाई साब यमन के हूति अमेरिका के लिए समंदर में चुनाउती बन चुके हैं परकायदा सिर्फ अमेरिका ही नहीं बलकि इस्राइल, बिर्टेन वगएरा कही देश जो है वो यमन के हूतियों के निशाने पर हैं वो कुछ भी करते हैं जाने के लिए कितना भी हमला कर लें हूति अपना हमला नहीं रोपते और लगतार निशाना बना ही रहे हैं हर अपते 2-3-4-5 जहादों को निशाना बनाते रहते हैं और लगतार निशाना बनाते रहते हैं हालत यह हो गई कि इलाट का बंदरगा यमन के हूतियों के हमले के वज़े से बिलकुल ठप हो गया उसके पास कुछ बचानी है ठंठन हो गया उसका बंदरगा जो है ना वो बंद हो गया गौर से देखा जाए तो गजा के हालात बहुत अच्छे नहीं है गजा में तड़के बंबारी में यह निस अनिचर के रोज जो बंबारी की गई है सुबह सुबह उसमें उन-40 फलस्तिनी खतम हो गए हलाक हो गए शहीद हो गए मासूम लोग है मासूम बच्चे और ते इनी लोगों तो निशाना बना रहा है हमास हुती हिजबूल्ला से लड़का हो रहा है यह आम लोगों को मार रहा है कह रहा है कि देखो उमने इतने लोगों को मार दिया बाई सब वो बच्चे हैं दूद पिते बच्चे हैं आप उनको मार दे रहे हो लड़ना तो आमने सामने हमास होती इस बूला जाके जंग लड़लो छटी का दूद याद दिला देंगे वहीं आपको रूला देंगे तुरंत इसराइली कबरिस्तानों में बुकिंग शुरू हो जाएगी इसलिए आम मासूम लोगों पर आम लोगों पर बंबारी कर रहा है इसराइल नर्संगहार कर रहा है आरे स्ट्राइक कर रहा है उनको कहीं भी रहने नहीं दे रहा है यहाँ तक कि एक अस्पताल बनाएगे शिल्टर पर भी इसने इसराइल ने हेलिकॉप्टर से वहाँ पर भंबारी किये कितना शर्मनाक बात है हॉस्पीटलों को यह निशाना बना रहा है वहाँ तो मरीज हैं वहाँ तो प्यूडित लोग हैं जो अपना इलाज करवा रहा है यहाई हालात इन्होंने लेबनान के भी तरवी कर रखा है लेबनान के भी अस्पतालों को अल्टेमेटम जारी करते हैं लेबनान में मेडिकल इस्टाप को गिरफतार कर लेते हैं उनके हाथ पर बानकर बाहर कच्छे बन्यान यहान मुनको रखते हैं तो शर्म की बात नहीं है डॉक्ट्रों के लिए क्या दुश्मन और क्या दोस्त उनके लिए तो उनका मरीज ही सब कुछ होता है पर लिबनान में भी यह हरकत से बात नहीं आ रहा है लिबनान में एक दर्दन से ज़ादा इमारतों को इन्होंने जमी दोस्त कर दिया विल्कुल तबाह कर दिया बर्बाद कर दिया थ्वस्त कर दिया ये मैं अलजजीरा की खबर से आपको बता रहा हूँ अलजजीरा के ही मताविक गाजा का जो स्वास्त मंतराला है उसकी रिपोर्ट पर गर गवर किया जाया तो पता चलता है कि 43,552 से जादा फलस्तीनी अब तक खलाक हो चुके हैं और ये आधिकारिक आंकड़े के लावा जो एक अनुमाल लगा जाता है कि कितने नागरी मारे गए होंगे तो कम से कम दो लाग से जादा फलस्तीनी मारे जचुके हैं इस जग में आम लोग हैं बिलकुल आम लोग और लेबनान के अगर बात की जाए तो लेबनान में 317 से जादा लेबनीज हलाक हो रहे हैं वो तावा कर रहा है कि हम हिजबुल्ला से लर रहे हैं हिजबुल्ला वालों सो मुकाबला करो तो अपने तोप लेकर इस्राइल लेबनान में खुस रहा है लिबनान में जब घुस रहा है तो हिजबुल्ला वाले बहुत बुरितर से इनको मार रहे हैं ये जा रहे हैं सही सलामत और उधर से ताबूत में पैखो करके आ रहे हैं हेलेकाप्टर से लात कर अस्पतालों में लाए जा रहे हैं तो हालत तो यह हो गई है इस्राइल की, कि वो सीधे आमने सामने के जंग नहीं नहीं लड़ सकता, अब ही हाली मैंने आपको पताया था कि 30 से जादा बस्तियों को, कई गाओं को, दर्जनों गाओं को, इसराइल ने खुननस से एरिश ट्राइक करके तबाह कर दिया, क्योंकि उन पर वो कबजाई नहीं कर पाया, और हिजबुल्ला नहीं कबजा करने नहीं दिया, महीने दिन तक यह लड़ते रहे, दो महीने तक यह लड़ते भिरते रहे, जिसकी वज़े से लगतार इस्राइल का नुपसान हो रहा है हरजी हलेवी और यॉवग गैलेंड इसी चीज़ के लिए तो कहा रहे थे कि बहुत करो ये जंग अंतहीन है लक्षविहीन जंग है ये आपका मकसदी नहीं कि आपका जंग कहां जाकर खतम होगा और बिना मकसद वाली जंग को बन करो हमास हिजबुल्ला के साथ बैट कर शांति समझावता कर लो सीज़ फायर कर लो ताकि इसराइली सेना थोड़ी बहुत अपना दम भरती रहे थोड़ा बहुत उसका भोकाल बना रहे वरना बहुत नुकसान हो रहा है इसराइल को और यह नुकसान कब तक होता रहेगा इस बारे में कुछ भी ठीक से नहीं कहा जा सकता उमीद लगाई जा रही है कि ट्रम्प बाबू राष्टपती बने हैं जो बाइडन से जाधा अच्छा कारगर करेंगो यह मिड्लीष्ट में जंग को शांत करेंगे अगर शांत कर दे तब माना जाए कि हाँ इन्होंने जंग को शांत कर दिया वरना अमेरिकंस और इसराइलियों पर भरोसा नहीं किया जाता है यह भरोसे का कायबल नहीं होते फिलाल क्या काएंगे इस खबर के बारे में अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो गर पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें विवायक निस्पक्ष सुतंदर पतर का अरता का सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल टाइम्स मेल को ज़रूर सजरूर सब्सक्राइब करें झाल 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 झाल